हलो फ्रेंज वेलकम बैक तो माई यूटूब सेनल यह देखिए मेरी नॉन मेकप लूप कैसे दिक्री यूनम है एट फर्स में आपने स्कीन पे फेस टोनर यूज़ करती हो फेस टोनर रोज लगाना चाहिए यह आपके फेस के पोर्स को टाइट करता है अगर स्कीन में बहुत ज़्यादा तेल बनता है तो पोर्स बन हो जाता है और पिम्पल्स निकल आते हैं इससे बसने के लिए आपको डेली फेस टोनर यूज़ करने चाहिए सांस्क्रीम सांस्क्रीम का इस टैमाल दोप से बसने के लिए नहीं वल्के हर मोसम में इसलगानी चाहिए सांस्क्रीम शमय से पहले भूरापे का लक्षन और स्कीन के पोर्स कॉर्पने के लिए पी काम करता है इसके बाद मैं यूज करती हूँ फेस प्राइमर फेस प्राइमर लगाने से छेरे के ओपन पोस छोटे हो जाते हैं और मेकाप आराम से छेरे पे दिका रहता है इससे फेस की जुडिया भी छीप जाते हैं उसके बाद मैं यूज करती हूँ फांडिशन फांडिशन में बहुती कम क्वांटिटी यूज करती हूँ कम क्वांटिटी में इसलिए यूज करती हूँ ताकि लगाने के बाद मेरा सेरा नेचरेल दिखे उसके बाद मैं यूज करती हूँ आई वुडू मेरी जो आइबरू है वो नेचारेली बहुत ज़्यादा दार्क है इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा फील करती हूँ ताकि मेरी आइबरू एकदम नेचारेल दिखे उसके बाद मैं यूज करती हूँ आइसेडो आइसेडो में मैं हमेशा डाक ब्राउन कलर यूज करती हूँ क्योंकि मुझे स्मोकी लूप बहुत पसंद है उसके बाद में यूज करती हूँ काजल काजल में ज्यादा की ज्यादा ब्लू कलर यूज करती हूँ क्योंकि मुझे ब्लू कलर बहुत ज्यादा पसंद है उसके बाद में यूज करती हूँ मासकरा मासकरा से आपका जो ऑले से उसको एक फॉलियूम लुक मिलता है ज्यादा की ज्यादा की ज्यादा नीड कलर यूज करती हूँ मैंने सारा प्रोड़क्ट का लिंग दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दाल दिया आप लोग चाहे तो इसे खरिच सकते हैं और ये है मेरा फाइनल लूप कमेंट करके जोरू बताएगा मैं कैसी दिख रही हूँ ये वाम आप लहीं प्लिश बीङ करेंथागया करेंस जातरा प्रीक जब हम टेक्करण